Hello guys, welcome to beled.in. Beled.in में आप सभी का स्वागत है। गाइस, आज हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे जिसका नाम है NCF 2005। गाइस, NCF 2005 सुनते ही आप सबके दिमाग में आ रहा होगा कि NCF 2005 क्या है। What is NCF 2005? So guys, क्या आपको इस पर थोड़ी सी भी नॉलेज है? Do you know what I mean? अगर गाइस आपको नहीं पता है, आप इसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं, सो डोंट वरी, हम आपको बताएंगे कि NCF 2005 क्या है। गाइस, NCF को समझने से पहले हमें समझना चाहिए कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। सो गाइस, NCF का फुल फॉर्म होता है National Curriculum Framework. अब हम इसके वर्क फंक्शन को समझेंगे। गाइस, NCF को समझिए एक एज अ डॉक्यूमेंट। NCF एक डॉक्यूमेंट है जो हमें बताता है how education should be given, शिक्षा को कैसे देना चाहिए। How education should be given to students, छात्रों को कैसे शिक्षा देनी चाहिए जिससे उनका सर्वांगीण विकास हो पाए, ऐसी क्रिएटिव Education जिससे उनका ओवरऑल डेवलपमेंट हो पाए। गाइस, NCF हम हम स्टूडेंट्स को ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए प्रेरित करता है। अब हम समझेंगे कि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट NCF के ऊपर। सो गाइस, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है it is a fourth NCF। Yes guys, इससे पहले भी तीन NCF आ चुके हैं। नाउ सेकंड पॉइंट है it is prepared by NCERT। Yes guys, इसको NCERT बनाती है। Third guys, it is based on learning without burden. ये लर्निंग विदाउट बर्डन के सिद्धांत पर बना है। And it is led by professor Yashpal. ये प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में बनाया गया था। Now guys, let's move further and watch. अब हम बात करते हैं कि NCF कहता क्या है। आखिर NCF में ऐसा क्या है जिससे स्टूडेंट्स को ओवरऑल डेवलपमेंट होती है। सो गाइस, सबसे पहले हम समझेंगे कि NCF कहता क्या है। उसके लिए हम ये जानेंगे कि five main guiding principle of NCF, पांच मेन गाइडिंग प्रिंसिपल NCF के जो हमारे Education सिस्टम को क्रिएटिव बनाता है। पहला है guys, to shift from rote method. ये रटने की जगह पर बच्चों को प्रैक्टिकल समझाने पर जोर देता है। Connect life to knowledge outside the school, वो ज्ञान को स्कूल के बाहर की दुनिया से जोड़ने के लिए बोलता है। Examination should be flexible, exam को भार रहित बनाने की बात करता है। Curriculum should not only limited to text book, जो हमारा पाठ्य चल रहा है, जो हमारा पाठ्यक्रम है, वो सिर्फ किताबों तक सीमित नहीं रहना चाहिए। नर्चरिंग एंड ओवरराइडिंग आइडेंटिटी, बच्चों के अंदर नेशनल वैल्यूज जैसे गुण भी डालने के लिए ये कहता है। सो गाइस, ये थे हमारे गाइडिंग प्रिंसिपल।
आशा है कि आपको ये गाइडिंग प्रिंसिपल समझ में आए होंगे। बाकी गाइडिंग प्रिंसिपल को बहुत अच्छे से समझने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में अपने लाएंगे five guiding principle, five main guiding principle को बहुत ही इलेबोरेट करके, बहुत ही अच्छे से, जिससे आपको ये समझ में आ जाए। सो गाइस, ये रहा एक शॉर्ट नॉलेज एनसीएफ के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और गाइस अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो इसको सब्सक्राइब करें और हमारी इसी से जुड़ी बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। गाइस।